हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम आज यूज़ करेंगे लेस का। साड़ी की जो पुरानी लेस होती है ना वो तो वो लेस हमने ले ली है और ये अस्तर का कपड़ा लिया है ट्वेल्व बाय एटीन इंचज़ का, जिस पे मैंने देखिए ये लेस जो थी उसे कट कर लिया और ऐसे हमें stitch करना है वन बाय वन और फिर ये पूरा पार्ट आपको रेडी कर लेना है। तो ये पूरा पार्ट तो हमने रेडी कर लिया stitch करने के बाद। अब डिज़ाइन कौन सी बनाएंगे, तो देखिए इसे मैंने कर लिया है फोर फोल्ड। और अब क्या करना है, देखिए जो सेंटर है ना वहाँ पे आपको थ्री फिंगर पे मार्क कर लीजिए और इस तरीके से शेप दे दीजिए। और यहाँ पे ये जो शेप हमने दिया है वहाँ पे फोर फिंगर पे मार्क कर लीजिएगा और ये जो शेप हमने दिया है उसे कट लगा लीजिए। ये तो हमारा काम हो चुका। अब आपको क्या करना है, तो आपको करना है यहाँ पे लेस लगाने के बाद दो लेस की ही स्ट्रिप लेंगे, ट्वेल्व बाय वन इंचज़ की है और इसे हमें फोल्ड करके ऐसे फोल्ड करके आपको बना लेना है हैंडल। हैंडल हमारे बन चुके हैं, आप देख रहे हो। इसे ना आपको यहाँ पे कर लेने हैं अटैच। तो ये देखिए सेंटर में आपको जितनी भी जगह रखनी है उतनी रख लीजिए और इसे अटैच कर लीजिए। फिर आपको इसे फोल्ड करना है ऐसे और साइड में आपको क्या करना है, नीचे बॉटम पार्ट बनाने के लिए वन इंच इस पे आगे और पीछे यहाँ पे दोनों साइड पे आपको मार्क करना है। ठीक है, दोनों साइड मार्क किया। अब आपको क्या करना है, ऐसे देखिए इस तरीके से जहाँ पे मार्क है वहाँ से ऐसे उठाइए, दोनों मार्क को मिलाते हुए प्लेट ले लीजिए और दोनों साइड में stitch कर लीजिए। अब इसे कर लीजिए सीधा और ये जो पार्ट है ना उसे साइड में रख दीजिए, ये सीधा हो चुका है। ऐसी दो स्ट्रिप ले लीजिए ट्वेल्व बाय टू इंचज़ की और इसे ना आपको यहाँ से जोड़ देना है साइड से। ठीक है, अब इसे साइड में रखते हुए हम ट्वेल्व बाय सेवन इंचज़ के अस्तर के तीन पार्ट लेंगे और नाइन बाय नाइन इंचज़ की चिप लेंगे। अब इसमें से तीनों पार्ट में से एक पार्ट उठाइए और यहाँ पे जिप अटैच कीजिए। जिप अटैच करने के बाद दूसरी जिप आपको इसके ऊपर रख के stitch कर लेना है और दोनों जिप को जोड़ने के बाद ऐसी पतली सी स्ट्रिप ले जिसे ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर अटैच कर लीजिए। ये मैं लेस ही अटैच कर रही हूँ, ऐसे आपको फोल्ड करते हुए अटैच करना है। दोनों साइड में यहाँ पे आपको अस्तर के जिप के साथ जोड़ देना है इस तरीके से। देखिए दोनों साइड जोड़ने के बाद आपको जिप के अंदर runner डाल देना है।
runner डालने के बाद आपको नीचे से तीनों पार्ट को पकड़ना है, यहाँ तक stitch कर लेना है दोनों साइड से। तो ये stitch हमने साइड में कर लिया। अब जो स्ट्रिप हमने पहले रेडी की थी ट्वेल्व बाय टू इंचेस की, उसे लेना है और देखिए जहाँ पे जोड़ है वो आपको ये नीचे स्ट्रिप है वहाँ पे रखना है और ये पूरे राउंड में आपको stitch कर लेना है इस तरीके से। देखिए तो ये हमारा काम हो गया। अब आपको क्या करना है, एक जिप खोलिए और ये जो मेन पार्ट है bag का उसे अंदर की ओर डालिए और इसमें जोड़ है वो और ये स्ट्रिप का जोड़ दोनों को मिलाते हुए bag का जो हमने शेप दिया है उसी के ऊपर आपको stitch करते जाना है। देखिए इस तरीके से अच्छे से रख के अब जो शेप है उसी के ऊपर आपको stitch करना है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा है वो हम कट कर लेंगे, जो हमने शेप नहीं दिया था स्ट्रिप में वो हम वही शेप दे देंगे और नोचिस लगा लेंगे। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे जो एक्स्ट्रा था वो कट कर लिया है। फ्रेंड्स आपको ऐसा reuse पसंद है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। उसके बाद ना आप इसे सीधा कर लीजिए नोचिस लगाने के बाद और यहाँ पे stitch कर लीजिए। और बस इसके ऊपर आपको करना है लास्ट स्टेप, टॉप stitch करनी है आपको यहाँ पे। और देखिए ये पार्टी वेयर हमारी पुरानी लेस में से बनकर रेडी हो गई है। handbag, टोट bag, बहुत ही प्रीटी सी क्यूट सी हमारी bag आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताएं। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।